Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन का डिजाइन बनाने के लिए चार इंच लंबा हमने आस्तीन का कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई एक साइड से साढ़े सात इंच है। आस्तीन के कपड़े को ओपन करके यहाँ किनारे की साइड से फोल्ड करेंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ एक कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों हमने पंद्रह इंच ली है। ये देखिए, लंबाई और चौड़ाई दोनों पंद्रह इंच है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ से हमें लंबाई नापनी है। ये देखिए, फोल्ड करने के बाद कपड़े की लंबाई साढ़े सात इंच है। तो साढ़े सात इंच की लंबाई हमें ऐसे नापते हुए टिक लगा लेनी है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी टिक लगानी है। जिस शेप में हमने टिक लगाया है बिल्कुल उसी शेप में हमें लाइन अप कर लेना है। लाइन अप करने के बाद अब हम कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें एक और कपड़े की कटिंग कर लेनी है, लेकिन पहले वाले से एक इंच छोटा होना चाहिए दूसरे वाला कपड़ा। अब ये देखिए, कपड़े को हम ओपन करेंगे और यहाँ से दो इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। दो इंच की लंबाई पे टिक लगाने के बाद अब हम यहाँ से छः इंच की लंबाई पे टिक लगा लेंगे। ये देखिए, छः इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। अब हम इसे गोल शेप के पैटर्न में ऐसे लाइन अप करेंगे। इसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जो हमारा दूसरा कपड़ा है उसमें भी हमें ऐसी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए, एक के ऊपर एक रख के सेम साइज का पैटर्न में हम इसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने दूसरे कपड़े में भी गोल शेप के पैटर्न में ऐसे कटिंग कर ली है। यहाँ से भी हम कपड़े को कट कर लेंगे। अब ये वाले कपड़े को हम साइड में रखेंगे और ये वाले कपड़े की सिलाई करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ किनारे की साइड से हल्का सा कपड़े को फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। केवल एक बार कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें किनारे की साइड में सिलाई चलानी है। इस तरीके से गोल शेप के कपड़े में आप प्रॉपर फिनिशिंग के साथ सिलाई कर सकते हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। एक बार सिलाई चलाने के बाद अब हम फिर से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, गोल शेप के कपड़े में प्रॉपर फिनिशिंग के साथ किनारे की साइड से आप ऐसे सिलाई चला सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे कपड़े के ऊपर भी किनारे की साइड से हम सिलाई चला लेंगे। दोनों कपड़े पे सिलाई चलाने के बाद अब हम दोनों कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करेंगे और इसे पिन अप कर लेंगे। ऐसे पिन अप करने के बाद अब हम बीच में से कपड़े को फोल्ड करेंगे। यहाँ से हमें कपड़े को हल्का सा कट करना है। बीच में ऐसे कट करने के बाद अब हम इस कपड़े को उल्टा करेंगे ऐसे, और जो हमारा आस्तीन का कपड़ा है वो लेंगे। आस्तीन के कपड़े में यहाँ से हल्का सा कट करेंगे और ये देखिए आस्तीन के कपड़े को अब हम यहाँ पर ज्वाइंट करेंगे। सिलाई की स्टार्टिंग हमें यहाँ से करनी है। जिस शेप में हमारा आस्तीन का कपड़ा है बिल्कुल उसी शेप में हमें दूसरे वाले कपड़े को भी ऐसे लगाते हुए ज्वाइंट कर लेना है। इस तरीके से फ्रेंड आस्तीन के कपड़े में आप फीरल वाला ऐसा डिजाइन इजीली ज्वाइंट कर सकती हैं। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें दूसरे साइड से भी आस्तीन के कपड़े को इसमें ज्वाइंट कर लेना है। अगर आपको हमारा ये ट्रिक पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हम आपके कमेंट का वेट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, दोनों साइड से हमने कपड़े को अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। इस तरीके से आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट करने के बाद सबसे पहले हम डिजाइन में से पिन को निकाल लेंगे। अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए बीच में से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद ये देखिए फ्रेंड, ये आपका आस्तीन का कपड़ा है। ये देखिए ऊपर की साइड में आप आस्तीन का कपड़ा है। ये आपका जो भी आपका आस्तीन का साइज है वो साइज नापते हुए यहाँ से हम सिलाई चला लेंगे। हल्का सा हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है तो इसे हम कट कर लेंगे। अब हम इसे सीधा करेंगे। हमारे तरफ फ्रेंड ये जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ इसे लहरिया डिज़ाइन कहा जाता है। आपके तरफ ये डिज़ाइन किस नाम से फेमस है हमें ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए अंदर की तरफ हमारा बाजू का कपड़ा और ऊपर की साइड से हमारा लहरिया डिज़ाइन।